राधे राधे दोस्तों, कैसन बा? आपका स्वागत है हमारे channel get colours with Anu में। ये सारे जितने ही पौधे आप देख रहे हैं, सारे ही समर्स के फ्लावर प्लांट्स हैं, जो कि मैंने मीशो से ऑनलाइन ऑर्डर करा था। इसको अब हम ट्रांसफ़र करने वाले हैं बड़े बकेट में, जो कि मैंने छोटे छोटे से ग्लास में इसको ग्रो करा है। ये सारे जो आप कंटेनर्स देख रहे हैं, ये हमारे स्वीट्स के बॉक्सेस हैं, जो कि आपको इजीली मिल जाते होंगे मिठाइयों के साथ, या फिर आप इसको परचेज भी कर सकते हैं, किसी भी लोकल शॉप पे आपको इजीली मिल जाएगा। किसी भी पौधे को ग्रो करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या होती है? मिट्टी। और मिट्टी को हम सबसे ज़्यादा ताकतवर कैसे बना सकते हैं? बहुत सारे न्यूट्रिशन वाली चीज़ें डाल के और उसमें फंगिसाइड मिलाकर। अगर आपके पास लेकिन फंगिसाइड नहीं है तो क्या इस्तेमाल कर सकते हैं? एलोवेरा का आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने सारे ही पौधों की मिट्टियों को बनाने के लिए, क्योंकि ये जो होती है वो भारी मात्रा में आपके पौधों के लिए कीटनाशक के तौर पर मदद करती है और आपके पौधों में कीड़े मकोड़े जो भी लग रहे होते हैं उनको खत्म करता है और ये बहुत ही अच्छे से पौधों को ग्रो करने में भी मदद करता है। अभी हम इसमें सारी एलोवेरा की कटिंग को अच्छे से मिक्स कर रहे हैं ताकि ये जो सारे एलोवेरा की कटिंग है वो इसकी निचली सतह पे ना रह जाए और अच्छी तरीके से मिट्टी में मिल जाए। यहाँ पे जो मैं मिट्टी का मिक्सचर इसको इस्तेमाल कर रही हूँ, उसको पहले से मैंने रेडी करके रख दिया था, जिसमें कि मैंने कोकोपीट का इस्तेमाल करा है, गोबर की खाद का इस्तेमाल करा है और थोड़ी सी ओडाश के साथ साथ कंस्ट्रक्शन सॉइल को भी मैंने मिक्स करा है। ये सारे जितने भी हमारे कंटेनर्स है, जिसको कि मैं एज एन फ्लावर पॉट इस्तेमाल कर रही हूँ, एज एन गमला इस्तेमाल कर रही हूँ, वो इसलिए क्योंकि ये सारे जितने भी फ्लावर प्लांट्स हैं हमारे, वो एक सीजनली फ्लावर प्लांट्स है, जिसकी जो जड़ें होती है वो बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं करती है, वो इस कंटेनर में इजीली सर्वाइव कर सकता है एक सीज़न के लिए। अगर आप पूरे सीज़न के लिए आप किसी फ्लावर प्लांट्स को इसमें लगा रहे हैं तो आपको कुछ टाइम के बाद हो सकता है कि इसकी रिपोर्टिंग करनी पड़ जाए दूसरे गमलों में। तो आप ऐसे पौधे को इसमें लगाएँ जो कि आपको चार से पाँच महीने तक इजीली इसमें ग्रो कर सकता है और अच्छे से फ्लावरिंग भी कर सकता है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि इसमें जो हमारे पौधों की जड़ें हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे से ग्रो नहीं कर पा रही हैं तो आप इसको तुरंत रिपोर्ट कर दें किसी और बड़े बकेट में। मैं यहाँ पे बहुत सारे फ्लावर्स को ऐड कर रही हूँ। आप इसका नाम हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मैंने कौन-कौन से पौधे इसमें ग्रो करे हैं और कौन-कौन से हमारे summer flower plants हैं और कौन से हमारे विंटर फ्लावर प्लांट्स हैं। तो यहाँ पे मैं सारे पौधों को एक इंच गहराई में अच्छे से लगा रही हूँ ताकि इनके जो जड़ें हैं उनको अच्छे से ग्रो करने में वक्त मिल पाए और अच्छे से जगह मिल पाए। किसी भी पौधों को रिपोर्ट करने के वक्त एक चीज़ का खास ख्याल रखना है कि कभी भी छोटे-छोटे जो पौधे होते हैं उनको आप तभी रिपोर्टिंग करें जब उसमें कम से कम चार से पाँच लीव्स आ चुकी हो, मीन्स ट्रू लीव्स आ चुके हो। बहुत बार ये होता है कि अगर आप बहुत तेज़ी से किसी भी पौधों के ऊपर पानी दे देते हैं तो उनको जो शॉक लगने के चांसेस होती है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। ये जो आप देख रहे हैं ये पंद्रह से बीस दिनों के बाद का रिजल्ट है, जिसमें कि आप एक पॉट में देखेंगे उसमें सिर्फ एक पौधा है, जो कि कुछ और पौधे थे वो खराब हो चुके हैं कीड़े लगने की वजह से, लेकिन बाकी सारे पौधे बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। अगर आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।